नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus अनाउंस किया है थ्री इस टू वन के रेशियो से। दोस्तों थ्री इस टू वन के रेशियो का मतलब ये है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको तीन स्टॉक एज अ बोनस मिलेंगे, मतलब टोटल में आपका एक स्टॉक यहाँ पे चार स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। आज के इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बात करेंगे इसके fundamental, financial, share holding patterns and साथ ही साथ मैं बताऊंगा यहाँ पे जो डिटेल्स होने वाली है stock bonus को लेकर के। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन सा है स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus अनाउंस किया है थ्री इस टू वन के रेशियो से। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो वन डे के अंदर में स्टॉक 16.67% अप है, जो कि एक दिन के हिसाब से काफी अच्छा रिटर्न है। एंड वही बात करें अगर हम पास्ट वन ईयर की, तो ये स्टॉक 85.23% अप है लास्ट वन ईयर के अंदर में, तो एक साल के हिसाब से भी काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स दिए हैं स्टॉक ने। एंड वही बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की, तो करंटली थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। चलिए बात कर लेते हैं स्टॉक की परफॉर्मेंस की। तो जो 52 वीक लो है स्टॉक का वो वन हंड्रेड एंड एटी फोर रुपीज का है एंड वही जो 52 वीक हाई है स्टॉक का वो three hundred and fifty nine point eight five rupees का है। तो स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने 52 वीक हाई की तरफ मूव कर रहा है, जो कि हमें ये बताता है कि ये जो स्टॉक है एक अप ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। चलिए अब इस कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कंपनी के सेक्टर की। तो एक कंस्ट्रक्शन सेक्टर से बिलोंग करती है कंपनी एंड जो पीई रेशियो है स्टॉक का वो 96.28 का है। वहीं बात करें इस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन की, तो वो 126.9 करोड़ की है एंड जो फेस वैल्यू है स्टॉक का वो यहाँ पे टेन रुपीज का है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो 2021 के अंदर जो रेवेन्यू था वो 13.23 करोड़ का था कंपनी का एंड वहीं जो प्रॉफिट था वो 0.4 करोड़ का था। एंड वहीं बात करें अगर हम 2022 की, तो जो यहाँ पे रेवेन्यू था वो 11.51 करोड़ का था एंड जो प्रॉफिट है वो 1.34 करोड़ पे आ चुका है। तो कंपनी फाइनेंशियली तो काफी अच्छे से ग्रो कर रही है अपने प्रॉफिट को। एंड चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो यहाँ पे ऑल ओवर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है उसमें से टोटल 99.98% का स्टेक प्रमोटर्स के पास में ही है, जो कि कंपनी के ओनर्स ही होते हैं, एंड 0.02% स्टेक यहाँ पे रिटेल एंड अदर इन्वेस्टर्स के पास में है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करूँ तो काफी ज्यादा अच्छे देखने को मिल रहे हैं, बिकॉज कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने काफी ज्यादा स्टेक अपने पास ही रखा है, मतलब एकदम ना के बराबर स्टेक यहाँ पे डाइल्यूट किया है अदर इन्वेस्टर्स की तरफ। तो चलिए अब इस स्टॉक के नाम की बात कर लेते हैं। तो जो कंपनी का नाम है वो है मोदीज नवनिर्माण लिमिटेड एंड कंपनी का जो करंट बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है 543539। एंड वहीं बात करें कंपनी की ऑफिशियल अनाउंसमेंट की, तो आप अपने स्क्रीन के ऊपर में कंपनी का ऑफिशियल लेटर देख सकते हैं, जिसके अंदर कंपनी ने क्लियरली मेंशन किया यहाँ पे थ्री टू वन के रेशियो से stock bonus कंपनी ने अनाउंस किया है, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक चार स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा, आपको तीन स्टॉक्स यहाँ पे एज अ बोनस मिलेंगे।
एंड इसकी जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं करी एंड कंपनी जैसे ही एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। एंड अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेज करना है ताकि यहाँ पे आपको stock bonus का बेनिफिट मिल पाए, तो अभी ये एक अच्छा टाइम हो सकता है स्टॉक को परचेज करने के लिए, बिकॉज यहाँ पे जैसे ही टाइम बीतेगा एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस हो जाएगी एंड इस स्टॉक का प्राइस काफी ज्यादा तेजी से बढ़ने लग जाएगा एंड जैसे और बढ़ जाएगा तो आपको लेने के लिए ज्यादा पैसे स्पेंड करने पड़ेंगे एज कंपेयर टू नाउ. तो अगर अब आपको स्टॉक को परचेज करना है stock bonus के पर्पज से तो आप अभी कर सकते हैं। एंड अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।